एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि रिमरू यहाँ पे सारे सारे गॉब्लिन्स को देख रहा होता है और कह रहा होता है, ये तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। अगर मैं इनको जंग में लेके गया तो मैं तो पक्का हारने वाला हूँ। वो बोलता है कि ये तो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात हो गई। एंड गॉब्लिन से पूछता है, क्या तुम सब रेडी हो? तो सारे सारे गॉब्लिन्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फायर अप हो जाते हैं बोलते हैं हाँ हम रेडी हैं, हम अपनी जी जान लगा देंगे इस बैटल में। तो सुनने के बाद रिमरू बोलता है कि मैं कूल बनना तो नहीं चाहता था, लेकिन पता नहीं कैसे बन गया। यहाँ पे रिमरू बोलता है कि सबसे पहले मेरे को उन गॉब्लिन्स के पास ले चलो जो कि यहाँ पे घायल है। फिर यहाँ पे जो सबसे ग्रेट गॉब्लिन रहता है, वो यहाँ पे रिमरू को ले जाता है उन सारी सारी गॉब्लिन्स के पास जो कि यहाँ पे इंजर्ड है एंड उनको चोट लगी है एंड वो काफ़ी ज़्यादा थे। इसके बाद रिमरू उनको सबको देखता है एंड कहता है कि मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा इन लोग घायल है एंड मेरे को नहीं पता कि मैं इनको क्योर कर भी पाऊँगा कि नहीं, लेकिन चलो ट्राई करते हैं। जिसके बाद यहाँ पे रिमरू एक पूरे पूरे गॉब्लिन को निकल जाता है एंड उसको देख के ग्रेट गॉब्लिन यहाँ पे बोलता है कि सर आप ही क्या कर रहे हो? जिसके बाद रिमरू उस गॉब्लिन को थूकता है एंड भाई वो गॉब्लिन एकदम से क्योर हो चुका था। उसके जितने भी घाव थे वो सब भर चुके थे, जिसको देखने के बाद यहाँ पे ग्रेट गॉब्लिन काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है एंड उसका मुँह खुला का खुला रह जाता है। बाकी उस दरवाजे के बाहर से भी यहाँ पे सारे गॉब्लिन्स जो बचे हुए थे वो देख रहे थे तमाशा एंड वो भी काफ़ी ज़्यादा हैरान थे। एंड यहाँ पे रिमरू हमें बताता है कि उसने ज़्यादा कुछ नहीं करा, जैसे उसने अपने अंदर गॉब्लिन को रखा उसने अपना जो पोशन उस टेप से उसने बनाए थे, उसको यूज़ करा जिससे उसका घाव जो था वो पूरी तरह से ठीक हो गया। एंड उसके बाद रिमरू जो होता है, सारे सारे गॉब्लिन्स को एक एक करके निकलता जाता है एंड उन सबको क्योर करता जाता है। क्योर करके वो सारे का सारे को ग्रेट गॉब्लिन के सामने फेंक रहा था, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा फनी दिख रहे थे। ये सब चमत्कार देखने के बाद जितने भी गॉब्लिन्स वहाँ पे होते हैं, वो सब झुक जाते हैं एंड बोलते हैं कि आप महान हो। एंड अब हम लोग को नेक्स्ट सीन दिखाई जाती है, जो कि होती है यहाँ पे वुल्फ्स की। ये वुल्फ्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे खतरनाक दिख रहे थे। इनका जो लीडर होता है अपने साथियों से कह रहा होता है कि जैसा तुम लोगों को पता है, यहाँ पे वेंडोरा जो है गायब हो चुका है। एंड यहाँ पे जो उसने प्रोटेक्शन लेयर लगा रखी थी, वो सब गायब हो चुकी है। ये बहुत ज़्यादा अच्छा मौका है वो ना समझ और यहाँ पे कमज़ोर गॉब्लिन्स को मारने का और वहाँ पे कब्जा कर लेने का। वो बोलता है, क्या साथियों, तुम सब तैयार हो? तो सारे सारे वेयरवुल्फ्स यहाँ पे आउल करने लगते हैं। एंड यहाँ पे लीडर बोलता है कि हमारे दांत और हमारे नाखून इतने ज़्यादा शार्प हैं, हम किसी चीज़ को भी फाड़ सकते हैं और किसी चीज़ को भी चबा सकते हैं। एंड ये सब कहने के बाद वो अपनी पूरी टीम को लेके यहाँ पे गॉब्लिन्स के विलेज की तरफ़ बढ़ जाता है। पहुँचने के बाद वो देखता है कि गॉब्लिन्स ने यहाँ पे एक फेंसिंग बना रखी है, जिसको देख के यहाँ पे वो बोलता है कि ये फेंसिंग से हमें नहीं रोक पाएँगे। तभी यहाँ पे किंग वेयरवुल्फ के बगल में उसका बेटा आता है एंड वो बोलता है, देखो वहाँ पे एक स्लाइम बैठा हुआ है सामने। तो वहाँ पे अपना रिमरू बैठा होता है एंड यहाँ पे किंग वेयरवुल्फ होता है, वो बोलता है कि ये स्लाइम हमको क्या रोकेगा, इसको उड़ा के फेंक देंगे। इसके थोड़े बाद जो वेयरवुल्फ का लीडर होता है, वो बोलता है कि जाओ अटैक करो एंड जितने भी वेयरवुल्फ होते हैं वो अटैक करने भागते हैं। लेकिन पता नहीं कैसे यहाँ पे एक इनविजिबल से लेयर बनी थी जिसके आर पर वो लोग जा ही नहीं पा रहे थे एंड उससे पहले ही वो सारे के सारे वुल्फ्स मर जा रहे थे। तो देख के यहाँ पे जो लीडर रहता है काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है एंड वो ध्यान से देखता है तो उसको वहाँ पे एक स्ट्रिंग्स दिखती है। वो काफ़ी शार्प स्ट्रिंग्स थी जिसपे खून यहाँ पे दिख रहा था। एंड यहाँ पे रिमरू हम लोग को बताता है कि ये मेरी स्किल्स हैं, ये सारी एबिलिटीज मेरे को वही स्पाइडर से मिली है। जिसके बाद वो लीडर बोलता है कि ये सारी स्ट्रिंग्स मेरे को नहीं रुक पाएँगी एंड वो सारी चीज़ों को काटते हुए आगे बढ़ रहा होता है। वैसे ही अपनी एबिलिटीज को यूज़ करके उसको ऊपर बाँध देता है। इसके बाद भाई सारे सारे वुल्फ्स पीछे हटते हैं थोड़े थोड़े एंड यहाँ पे जो किंग रहता है वो बोलता है कि ये सब करने से तुम मेरे से बच नहीं पाओगे। इसको सुनने के बाद यहाँ पे रिमरू जो रहता है अपनी वाटर प्लेट से उसका सर अलग कर देता है उसके शरीर से एंड उसका सर जो होता है नीचे आ जाता है। एंड उसके बाद रिमरू सारे सारे वेयरवुल्फ से बोलता है कि अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो भाग जाओ, तो जो तुम्हारे लीडर का हाल हुआ है वही तुम सबका भी होने वाला है। तो सुनने के बाद कोई भी पीछे नहीं हटता एंड वो वहीं के वहीं थे, जिसके बाद रिमरू बोलता है कि शायद से मेरे को तो और चीजें अपनानी पड़ेंगी क्योंकि ये तो नहीं जाने वाले। फिर उनके जो लीडर होता है उसको अब्जॉर्व कर लेता है प्रेडेटर एबिलिटी की हेल्प से। एंड उसके बाद भाई यहाँ पे गेट से बताते हैं कि वेयरवुल्फ के लीडर की जितनी भी एबिलिटीज थी वो तुम्हारे पास आ चुकी है। ये सुनने के बाद रिमरू जो होता है मिमिक एबिलिटी को यूज करके यहाँ पे वेयरवुल्फ में कन्वर्ट हो जाता है। एंड वो सारे सारे लोगों से कहता है कि ध्यान सुनो, तुम सब पीछे हट जाओ, नहीं तो अंजाम बहुत ज्यादा बुरा होगा। एंड उसके बाद वो मैन स्किल को यूज करता है जो कि उस वेयरवुल्फ की स्किल थी एंड काफी तेज हाउल करता है। तुम लोग को पता होगा कि वेयरवुल्फ में जो सबसे तेज हाउल करता है वही लीडर बनता है। एंड यहाँ पे सबसे तेज रिमरू हाउल कर रहा था। इसलिए जितने भी वेयरवुल्फ्स होते हैं वो यहाँ पे रिमरू के पास आ जाते हैं एंड अपने आप को बो डाउन करके रिमरू को अपना नया लीडर घोषित कर देते हैं। जिसे सुनने के बाद रिमरू बोलता है चलो ये भी ठीक है। नेक्स्ट डे का हम लोग को सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सारे सारे वेयरवुल्फ्स एंड गॉब्लिन्स इकट्ठा थे एंड रिमरू उनके सामने बैठा हुआ था। रिमरू बताता है कि देखो अब हम लोग एक बहुत ही बड़ी फैमिली बन चुकी है एंड जैसा कि तुम लोग जानते हो अब हम सब एक ही टीम में है, कोई भी एक दूसरे से लड़ाई नहीं करेगा, हम सबको एक टीम की तरह ही आगे बढ़ना है एंड एक फैमिली की तरह आगे बढ़ना है। इसको सुनने के बाद सब लोग काफी ज्यादा यहाँ पे खुश हो रहे थे एंड रिमरू बोल रहा होता है कि ये सब तो ठीक है लेकिन इन लोगों का नाम क्या है। उसके बाद वो सबसे एल्डर वाले यहाँ पे गॉब्लिन से पूछता है कि इन सबका नाम क्या है। इस पे एल्डर वाला जो गॉब्लिन रहता है वो बोलता है कि भाई यहाँ पे नॉर्मल मॉन्स्टर के पास नाम नहीं होते, हमारी पूरी गॉब्लिन सेना के पास किसी के पास भी नाम नहीं है। तो सुन के स्लाइम हैरान होता है एंड बोलता है चलो कोई बात नहीं, मैं सबको नाम दूंगा। ये सुन के भाई सबके मुंह यहाँ पे खुले के खुले रह जाते हैं एंड भाई सबके सब बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे, खासकर वो एल्डर जो गॉब्लिन था वो भाई उसको तुम लोग देख सकते हो कैसे पागलों की तरह हरकत कर रहा है, लेकिन वो बहुत ज्यादा ही एक्साइटेड दिख रहा है। फिर हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि गॉब्लिन्स एंड वुल्फ्स यहाँ पे काफी ज्यादा खुश होकर लाइन लगा के रखे हैं जिससे उनको नाम मिल सके। एंड यहाँ पे सबसे एल्डर गॉब्लिन सबसे आगे खड़ा था जिसको नाम देता है रिमरू एंड नाम बहुत ही ज्यादा अजीब देता है लेकिन नाम देता है वो रिगुड। ये सुनने के बाद भाई जो यहाँ पे एल्डर गॉब्लिन रहता है जिसका नाम अब रिगुड हो चुका है वो बोलता है कि thank you so much sir, आपने मेरे को नाम दिया, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। एंड ये सब सुनने के बाद स्लाइम यहाँ पे अपना रिमरू जो है थोड़ा बहुत शर्मा जाता है। फिर उसके बेटे को वो नाम देता है रिगुर। एंड भाई ये सुनने के बाद वो दोनों दोनों बो डाउन करते हैं, बोलते हैं सर आप महान हो। क्या पे तीसरे बंदे को नाम देता है गोबिता। फिर वो सारे सारे गॉब्लिन्स को यहाँ पे नाम दे देता है। फिर बारी आती है वेयरवुल्फ्स की, जिसमें से पहले वेयरवुल्फ को देख के वो बोलता है कि हम्म मैं वेयरवुल्फ्स में अपना फैमिली नेम ज्वाइन करने वाला हूँ जिससे इन लोगों को ज्यादा पावर मिले। फिर वो पहले बंदे को देखता है जिसके सर पे स्टार बना था एंड वो बोलता है स्टॉर्म से रिलेटेड मेरे को कुछ एबिलिटी देनी चाहिए क्योंकि लोग स्टॉर्म की तरह हैं एंड मैं क्या नाम दूं क्या नाम दूं। एंड फिर रिमरू तुरंत से आप बोलता है हाँ मेरे को एक नाम आ गया एंड वो उसको नाम देता है रंगा। एंड ये नाम देने के बाद भाई रिमरू जो होता है यहाँ पे पिघलने लगता है जिसको देख के सब लोग डर जाते हैं। एंड यहाँ पे जो ग्रेट सेज होती है वो बताती है कि क्योंकि तुमने अपनी मैजिकल पावर बहुत ज्यादा यूज कर ली है नाम देने में, इसलिए अब तुम तीन दिन तक कोई भी मूवमेंट नहीं कर पाओगे, तुम्हें तीन दिन लगेंगे अपनी पूरी पूरी मैजिकल एबिलिटी को रिस्टोर करने में। फिर हमें तीन दिन के बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे अपना यहाँ पे रिमरू काफी ज्यादा एनर्जेटिक दिखाया जाता है एंड बोल रहा होता है कि फाइनली मेरी मैजिकल पावर्स वापस आ चुकी हैं। एंड भाई सामने से यहाँ पे एक गॉब्लिन भाग के आती है एंड वो बोलती है कि फाइनली आप अवेक हो गए सर।
एंड फिर वो गॉब्लिन उसका सर सहलाते हुए बोलती है कि मैं बहुत ही खुश हुई कि आप वापस से यहाँ पे ज़िंदा हो गए। एंड रिमरू बोल रहा होता है, मैं मरा ही कब था? बाकी फिर रिमरू सोचता है कि इतना सुंदर गॉब्लिन तो मैंने अभी तक इस क्लैन में देखा नहीं, ये कौन थी? एंड फिर यहाँ पे जो रिगुड रहता है ना, जो एल्डर गॉब्लिन रहता है, वो आता है जिसको देख के भाई यहाँ पे रिमरू की आँखें बाहर आ जाती हैं, बोलते हैं, ये कौन है? इसके बाद यहाँ पे जो रिगुड रहता है, वो अपने आप को एक्सप्लेन करता है कि जो आपने हमको नाम दिया था, उसकी वजह से हम इवॉल्व हो गए हैं एंड ये सब उसी का कारनामा है। फिर रिगुड अपने मसल्स दिखाने लग जाता है एंड दिखाने लग जाता है कि वो कितना पावरफुल है एंड यहाँ पे रिमरू बोल रहा था तभी ये लोग इतने एक्साइटेड थे नाम के लिए। रिमरू यही भी बोलता है कि इसीलिए तो मेरी इतनी मैजिकल एबिलिटीज यहाँ पे खर्च हो रही थी इन लोगों को नाम देने के लिए। एंड ये शोर शराबा सुनने के बाद भाई रंगा भी यहाँ पे भाग के आता है, जिसकी यहाँ पे सर पे सींग निकल आया था एंड वो बोलता है, मास्टर, आपको देख के मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ एंड मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। एंड फिर हमें दिखाया जाता है कि सारी सारी गॉब्लिन्स यहाँ पे जो है जितने भी यहाँ पे वेयरवुल्फ्स हैं, वो सब के सब इवॉल्व हो चुके हैं। भाई सबके सब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बड़े और मैच्योर दिख रहे थे। बाकी यहाँ पे जो होती है ग्रिड से जो बताती है कि सारे के सारे यहाँ पे गॉब्लिन्स एंड वेयरवुल्फ्स इवॉल्व हो चुके हैं। इसके बाद रिमरू सोचता है कि सारे वेयरवुल्फ्स कैसे इवॉल्व हुए, क्योंकि मैंने तो सिर्फ़ एक ही एक वेयरवुल्फ का नाम दिया था जो कि रंगा है। फिर वो रंगा को पर्सनल बुला के पूछता है कि मैंने सिर्फ़ सिर्फ़ तुमको नाम दिया था जहाँ तक मेरे को याद है, बाकी लोगों को यहाँ पे कैसे नामकरण हो गया एंड वो कैसे इवॉल्व हो गए। फिर रंगा बताता है कि मास्टर आपने जो नाम दिया था वो आपने मेरे को दिया था, इसका मतलब है कि वो इस वेयरवुल्फ के क्लैन का नाम हो गया है, इसी वजह से सारे सारे वेयरवुल्फ्स इवॉल्व हो गए मेरे नाम की वजह से। वो बताता है कि हमारे क्लैन का नाम है टेम्पेस्ट वुल्फ्स, जो कि सुन के यहाँ पे रिमरू बोलता है ये तो काफ़ी अच्छी बात है, जिसको सुन के यहाँ पे रंगा अपनी पूंछ लेने लगता है। इससे भाई यहाँ पे अपना रिमरू जो होता है वो उड़ जाता है एंड वो नीचे गिरने लगता है, जिसके पीछे रंगा भी भाग रहा है। फिर हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे रिमरू ने पूरी पूरी सभा बता ली है, सब लोग को इकट्ठा कर लिया है एंड अब रिमरू यहाँ पे कुछ यहाँ पे मुझे भी पहन रखी है एंड वो बोलता है कि तुम सब पाँच मिनट लेट हो। तो सुन के किसी का कोई रिएक्शन नहीं आता एंड रिमरू बोलता है कि यार तुम लोग मेरा मज़ाक भी समझ नहीं आया, फ़िलहाल छोड़ो। फिर वो बताता है कि यहाँ पे देखो आज से हम सब एक बहुत बड़ी फैमिली है एंड हम लोग को यहाँ पे तीन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहला है खाना, दूसरी चीज शेल्टर मतलब घर, और तीसरी चीज है कपड़े। तो बताता है कि यहाँ पे तीन रूल भी होने वाले हैं जिससे यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम ना हो किसी को। तो बताता है पहला रूल होने वाला है कि हम लोग के बीच में एक दूसरे से कोई भी लड़ाई नहीं करेगा। दूसरा रूल होगा कि कोई भी ह्यूमंस को यहाँ पे हार्म नहीं करेगा। तीसरा रूल होगा कि हमसे जो कमजोर है उन पे यहाँ पे आगे से अटैक नहीं करेंगे। जिसको सुनने के बाद यहाँ पे रिगुर बोलता है कि मेरे को ये बताओ कि हम ह्यूमंस का अटैक क्यों नहीं करेंगे सर, जिसपे रिमरू बताता है क्योंकि मेरे को ह्यूमंस पसंद है। एंड फिर ये सब सुनने के बाद वो सब के सब सहमत होते हैं एंड वो अपना खुशी से सर हिलाते हुए उस सारी चीज को अप्रूव करते हैं। फिर रिमरू बोलता है कि रिगुड आज से तुम हो गॉब्लिन के यहाँ पे लॉर्ड। ये सुनने के बाद भाई रिगुड तो सदमे चल जाता है एंड बोलता है कि मैं गॉब्लिन का लॉर्ड बना दिया गया हूँ, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। एंड वो रोने लग जाता है। जिसको सुनने के बाद रिमरू बोलता है कि मैंने तो सिर्फ सिर्फ अपनी ड्यूटी हल्की करने के लिए इसको लॉर्ड बनाया, लेकिन ये अपने आपको बहुत ज्यादा पर्सनल ले गया लगता है। बाकी फिर रिमरू हमें बताता है कि यहाँ पे खाने का बंदोबस्त तो हो गया है, वेजिटेरियन चीजें यहाँ पे गॉब्लिन से इकट्ठा करेंगे, फ्लेश वगैरह जो है यहाँ पे वुल्फ से इकट्ठा करेंगे। बाकी घर तो इन लोगों को बनाना कभी आएगा नहीं, इन लोगों ने अभी भी टूटा फूटा घर बनाया है। एंड फिर वो बोलता है कि कपड़े, हाँ कपड़ों की सख्त जरूरत है क्योंकि इन लोगों के पास कपड़े बिल्कुल ढंग के नहीं है, जो कि वो एक लड़की को देखते हुए बोल रहा था। बाकी फिर वो रिगुड से बोलता है कि क्या यहाँ पे कोई ऐसा बंदा है जो कि कपड़े बना सकता है, तो यहाँ पे रिगुड बताता है हाँ ऐसे बंदे हैं, यहाँ पे कुछ कलाकार हैं जो कि कपड़े और घर बहुत अच्छा बना लेते हैं, लेकिन वो एक यहाँ पे टाउन में रहते हैं जो कि ह्यूमन टाउन है एंड यहाँ से वो बहुत दूर है। एंड फिर यहाँ पे रिमरू यहाँ पे इमेजिन करता है कि यहाँ पे वो ओल्ड टाइम के कलाकार भी होंगे जो कि मेरे को उस वाले टाउन में देखने को मिलेंगे, जिसके लिए वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड होता है। एंड फिर यहाँ पे रिमरू चार लोगों का ग्रुप लेके उस टाउन की तरफ़ बढ़ जाता है एंड यहाँ पे दिखाया जाता है कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे वेयरवुल्फ जो है इवॉल्व हो चुके हैं एंड वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से चल सकते हैं। एंड रिमरू बोल रहा होता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं ह्यूमन से मिलने वाला हूँ। बाकी गाइस यहीं पे वाला एपिसोड एंड हो जाता है। आप लोग को एपिसोड कैसा लगा कमेंट्स में बताना। नहीं आप सब्सक्राइब कर दो कि आने वाले एपिसोड देखने के लिए। एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.